राइबरेली और वाइनार के जो वोटर्स हैं, उनका दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ, कमाल करके दिखा दिया UP के जनताना, कमाल करके दिखा दिया UP ने हिंदुस्दान की राजनेती समझ कर, Constitution पर खत्रा समझ कर, उत्तर प्रदेश ने Constitution की रक्षा की है, और मैं सब स्ट करना चाहता हूँ, मगर उत्तर प्रदेश को मैं स्पेशल कहना चाहता हूँ, आपने Congress Party का इंडिया गडबंधन का समर्थन किया, बहुत बहुत धन्यवाद, और इसमें UP में एक और बाद UP के बारे में बोल देता हूँ, इसमें मेरी बेहन प्रियंका गांधी का भी काम है, जो यहां पीजे खुपी होई है, इसको बचाने का काम हिंदुस्तान के सबसे गरीब लोगों ने किया है, और देश ने नरेंद्र मोदी जी को साफ कह दिया है, कि हम आपको नहीं चाहते हैं। अबी एक राजनेतिक दल, हिंदुस्तान के इंस्टिटूशन्स, हिंदुस्तान का जो पूरा गवर्नन्स का स्ट्रक्चर है, इंटेलिजन्स एजन्सीज, CBI, ED, ये सब, आधी जुडिशरी, इन सब के खिलाफ हम लड़े थे, क्योंकि इन सब संस्ताओं को, इन सब अध्षा जी ने, क्यामचर करा, धमकाया, डराया, प्रेस की तो मैं बात करता रहता हूँ, आपको मतलब काफी बार कहा है कि आपका भी रोल रहना चाहिए, और ऊस रोल को काफी लोगों ने किया काफी लोगों ने खुल के किया काफी लोगों ने छुप के किया और आपके emotions कहां थे हमें मालूम है लडाई समविधान को बचाने की थी constitution को बचाने की थी और मैं आपको सच बताऊ तो मेरे mind में था पहले से जब इन्होंने हमारा बैंक अकाउंट कैंसल किया जब चीफ मिनिस्टर्स को जेल में डाला पार्टियां तोरी मेरे माइंड में था कि हिंदुस्तान की जनता अपने सम्विधान के लिए एक साथ खड़ी होके लड़ जाएगी और ये सच साबित हुआ मुझे में भरोसा था और मैं हिंदुस्तान की जनता से इंडिया गड़बंदन के पार्टनर से कॉंग्रेस पार्टी के हमारे सब नेताओं और बबबर शेर कार्यकरताओं से दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ आपने सब्विधान को बचाने का पहला और सबसे बड़ा कदम ले लिया है कॉंग्रेस पार्टी कॉंग्रेस पार्टी ने इस चुनाओं में कॉंग्रेस पार्टी के सब नेताओं ने दो तीन चीज़ें की सबसे पहले हमने इंडिया गड़बंदन के पार्टनर्स की रिस्पेक्ट की उनकी जो wishes थी उनको हमने साथ लिया और आपने देखा होगा कि जहां भी गडबंदन लड़ा हम एक होके लड़े दूसरी बात Congress Party ने Clarity से हिंदुस्तान को एक निया विजन दे दिया है प्रो पूर विजन प्रो प्रोडक्शन विजन हिंदुस्तान को इंडिया गडबंदन ने साफ दे दिया है यह जो हमारा performance हुआ है इंडिया गडबंदन का performance हुआ है इसके पीछे Constitution जो reservation पर बीजेपी ने आकरमन किया गरीबी अदानी जी के आपने स्टॉक्स तो देखे होंगे देखें देखें उस्टॉक्स उनके तो बड़ी interesting बात है जनता जनता अदानी जी को मोधी जी से directly correlate कर रही है मोधी जी की हार होती है स्टॉक मार्केट कहता है भाया मोधी जी गए तो अदानी जी गए मतलब direct relationship है corruption की relationship है और देख ने नरेंद्र मोधी जी को साफ कह दिया है कि हम आपको नहीं चाते हैं अंत में मैं आपको कह दूँ कि इसको बचाने का काम हिंदुस्तान के सबसे गरीब लोगों ने किया है सबसे गरीब लोगों ने किया है मजदूरों ने किया है किसानों ने किया है, गलेतों ने किया है, आदिवासियों ने किया है, पिछडों ने किया है, इन लोगों ने इस Constitution को बचाया है, इस Constitution ये Constitution देश की अवाज है, बहुत सारे लोग ने इसको नहीं बचाया, छुप रहे गए थे, मगर हिंदुस्तान के सबसे गरीब लोग, सबस चाहता हूँ कि कॉंग्रेस पार्टी आपके साथ खड़ी है जो हमने आपको वाइदे किये थे हम वो वाइदे आपके लिए पूरे करेंगे जाती जन्गर्णा महालक्ष्मी ये हमारे वाइदे हैं धन्यवाद शुक्रिया राउल जी अभी तीन चार सवाल सिर्फ हम लेंगे सर आपके कह रहे हैं कि ये हिंदुस्तान के गरीब की जीत है समिधान बचाने की जीत है तो अगर आप लोग विपक्ष में बैठते हैं और सरकार बनाने की पहल नहीं करते हैं क्योंकि नंबर अंडिये और इंडिया एलाइस पो कुछ जादा नहीं है और अगर पहल नहीं करते हैं कैसे उनको आप जो है आगे उनका हग दिलाने के लिए आगे आप आएंगे वो ही सवाल आप मतलब दूसरे तरीके से पूछ रहे हो कल डिसाइड होगा इंडिया गडबंधन की मीटिंग है कल हमारा लाइन डिसाइड करेगा बड़ी फाइन लाइन है तो जो इनडिया गडबंधन डिसाइड करेगा उस पर हम एक्शन लेंगे रावल जी खरके साब ने का कि हम जनादेश को सुईकार करते हैं जनादेश इंडिया गडबंधन के लिए क्या है विपक्ष में बैठने के लिए या सरकार बनाने की कोशश करने के लिए और आप दोनों सीटों से जीते हैं बदाई आप कौन सी सीट रखने वाले हैं नहीं सब दोनों सीटों से जीता हूँ और राइबरेली और व्याइनार के जो वोटर्स हैं उनका दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ अब डिसाइड करना है कौन सी सीट पे मैं रहूंगा थोड़ा पूछूंगा और फिर डिसाइड करूंगा दोनों सीटों में तो नहीं रह सकता हूं बट अभी डिसाइड नहीं किया है राउल जी राउल जी भारत जोड़ो यात्रा के लिए जब आप निकले थे तब से लेके अब तक काफी काफी लंबी यात्रा रही काफी बीच में उतार चड़ाओ आए अब सव कहा कड़ा आपने चुआ है 2009 में जब इसी तरह का मेंडेट आया था तो पार्टी के इंदर अब आप से पुश रहा हूँ दो दो चीज़ है दो चीज़ है दो चीज़ है यह जो मेंडेट मिला है आप अपोजीशन में रहके आप और पार्टी मजबूत करना चाहते या सरकार बना चाहते आप चाहते क्या है नहीं देखिए हम एक coalition के भाग है ठीक है Congress Party है बाकी पार्टिया है और उनके साथ अभी हमारा discussion नहीं हुआ है हमने बैया शांत हो जाएं हमने उनसे कहा था India Partner से कहा था कि चुनाओ के बाद पांच तारी को हमारी meeting होगी और उस meeting में हम ये जो सवाल है इसको decide करेंगे तो सच मुच में इस सवाल का जवाब आज हमारे पास है नहीं कल होगा अज़ी अमेठी में आपके लिए कहा गया कि राहूल गांदी ने अपने पीए को चुनाओ लड़ा दिया अब उनी किशोरी लाल शर्मा ने किशोरी लाल शर्मा जी जो है वो 40 साल से अमेठी में कॉंग्रेस पार्टी के लिए काम कर रहे है और उनका अमेठी की जनता के साथ रिष्टा है शायद BGAP के लोगों ये बात समझ नहीं आई थी कि किशोरी लाल शर्मा जी अमेठी से बहुत क्लोसली कनेक्टिड व्यक्ती है और इसलिए उनकी जीत निश्चित थी और मैं उनको कंग्रेचुलेट करना चाहता हूँ कि अच्छी तरह वो जीते हैं और उनको बारे में ये कहना कि वो PA हैं, stunner हो हैं, ये विल्कुल गल्त है ये offensive है, ये नहीं कहना चाहिए राहुल राहुल जी राहुल जी मैं मोहित हूँ न्यूस निशन से आपने एक बात बोली जो मैं इसके जवाब देना चाहता हूँ, देखिए UP UP की जनता से मैं कहना चाहता हूँ आपसे ज़ादा political wisdom मतलब आपने कमाल करके दिखा दिया UP के जनता ने कमाल करके दिखा दिया नहीं नहीं बहुत सारे states ने कमाल करके दिखाया मगर UP ने हिंदुस्तान की राजनेती समझ कर Constitution पर खत्रा समझ कर उत्तर प्रदेश ने Constitution की रक्षा किये और मैं सब states का धन्यवाद करना चाहता हूँ मगर उत्तर प्रदेश को मैं special कहना चाहता हूँ आपने Congress Party का इंडिया गटबंदन का समर्थन किया बहुत बहुत धन्यवाद राहूल जी राहूल जी और इसमें UP में एक और बाद मैं बोल देता हूँ एक और बाद UP के बारे में बोल देता हूँ इसमें मेरी बेन प्रियंका गांधी का भी काम है तो यहां पीछे शुपी होई है